आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि normal delivery के वो जो तीन लक्षण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं जो किसी भी महिला में अगर मिलता है तो जो normal delivery की जो कंफर्मेशन होती है वो पूरी तरह से पक्की हो जाती है। ये वीडियो उन सारी महिलाओं के लिए जिनकी प्रेगनेंसी का सेवन, एट और 9 month चल रहा है, क्योंकि जो प्रेगनेंसी में जो normal delivery के लक्षण होते हैं वो बहुत पहले से ही नज़र आने लगते हैं। इसलिए कई बार जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपको ऑलरेडी बता देते हैं कि आपकी जो डिलीवरी होगी वो normal delivery होगी या फिर सी सेक्शन डिलीवरी होगी। तो आज की इस वीडियो में आपके डाउट को क्लियर करूंगी। जो भी लक्षण होगा वो सटीक लक्षण बताया जाएगा जो सभी महिलाओं में ओवरऑल एग्जिस्ट करता ही है। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Prime Mom चैनल में। अगर पहली बार आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। मैं इस चैनल पे अपनी प्रेगनेंसी को शेयर करती हूँ। मेरा बेटा जो है वो तीन साल का है, अब वो स्कूल जाने लगा है। अब हम यहाँ पे इस वीडियो में चर्चा करेंगे normal delivery में कौन-कौन सी ऐसे लक्षण आते हैं जो कंफर्म बताते हैं। अगर हम यहाँ पे फर्स्ट लक्षण की बात करें, वो लक्षण आपको प्रेगनेंसी के आठवें से लेकर नौवें महीने में आ जाएगा। वो है बच्चे का खिसकना, वो है head down position, baby dropping position, यानी कि जब भी बच्चा माँ के पेट के अंदर निचले हिस्से तक जा पहुँचता है, यानी कि बच्चे का सर नीचे रहता है, पैर ऊपर वाले पोर्शन में रहता है। जैसे कि इस तस्वीर के थ्रू आप देखकर इजीली समझ सकते हैं कि इस पोजीशन में जब भी बच्चा आ जाता है, इसका मतलब ये है कि बच्चे ने जो हेड डाउन है वो आराम से कर लिया है। और जब भी बच्चा हेड डाउन कर लेता है तब बहुत ज़्यादा चांसेस बनती है normal delivery की, क्योंकि किसी की भी डिलीवरी कराई जाती है सबसे पहले बच्चे का हेड बाहर आता है डिलीवरी के समय, वो डिलीवरी काफ़ी आसानी से normal delivery करा दी जाती है। देखिए, जिन बच्चों का बेबी का पोजीशन जो हेड है वो डाउन नहीं गया है, चाहे वो 36 वीक के बाद ही क्यों नहीं हो, आपको इंतज़ार करने की ज़रूरत है, क्योंकि इंतज़ार करने से कई बार बच्चे हेड डाउन कर लेते हैं। यहाँ तक भी मैंने देखा है कि 38 वीक तक भी बच्चों ने हेड डाउन किया है, क्योंकि बच्चों का हेड डाउन करना ये खुद की पर्सनल चॉइस होती है और वो अपने मर्जी से करते हैं, इसमें हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं। अगर यहाँ पे हम सेकंड पॉइंट की बात करें तो ये पूरी तरीके से पहले वाले पॉइंट से कनेक्टेड है, क्योंकि जब भी बच्चे जैसे कि हेड डाउन करते हैं तो पेल्विक रीजन पे, उस मसल्स हिस्से पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, यानी कि प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण क्या होता है कि आपका जो सर्विक्स है, जो बच्चेदानी का मुंह है, वो ओपन होना स्टार्ट होता है। और बच्चेदानी का मुंह कब ओपन होना स्टार्ट होता है, जब बच्चा हेड डाउन कर उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाता है, तब जाकर आपके आपका जो सर्विक्स है वो एक लचीला और सॉफ्ट होना स्टार्ट होता है। देखिए, एक चीज़ मैं यहाँ क्लियर कर दूँ, जब भी सर्विक्स आपका पूरा 10 सेंटीमीटर ओपन होता है तभी आपकी normal delivery कराई जाती है। लेकिन वही है, वो 10 सेंटीमीटर कब ओपन होगा, देखिए ये प्रोसेस ना बहुत धीरे धीरे कह सकते हैं कि एक धीमी धीमी प्रक्रिया है। पहले एक सेंटीमीटर ओपन होगा, फिर दो सेंटीमीटर ओपन होगा, कई बार दो तीन सेंटीमीटर ओपन होकर एक महीने बाद अगला ओपन होना स्टार्ट होता है। इसलिए ये जो प्रोसेस है ये एक लंबा प्रोसेस के अंदर आ जाता है। तो सेकंड प्रोसेस आपको ऑलरेडी पता चल गया कि सर्विक्स का धीरे धीरे ओपन होना होता है। और सर्विक्स जब भी आपका धीरे धीरे ओपन होना स्टार्ट होता है, जैसे कि सेवन, एट और 9 मंथ से ही इसकी स्टार्टिंग कर दी जाती है, उस समय आपको ज़रूरत होती है गर्म तासीर की चीज़ें खाने की ज़रूरत होती है। गर्म या गुनगुने पानी के अंदर या गर्म दूध के अंदर आपको एक चम्मच डेली घी लेना होता है। डेली एक चम्मच किसी भी एक टाइम में लीजिए, वो आपके हेल्थ के लिए और आपके, आपका जो हार्मोन्स है normal delivery का रिलीज़ होता है, उस हिसाब से आपको गर्म तासीर की चीज़ें बहुत ही फ़ायदा करता है। अब मैं थर्ड और लास्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ, तीसरे पॉइंट के अंदर हम ये चीज़ें सबसे ज़्यादा फेमस है आ, महिलाओं के बीच में कि उनका म्यूकस प्लग रिलीज होता है। जैसे कि आप इस तस्वीर के थ्रू समझ सकते हैं कि म्यूकस प्लग जितना इस तस्वीर में दिख रहा है उतना ही अमाउंट के अंदर होता है, कलर हल्का सा रेड होता है। अब ये म्यूकस प्लग है जहाँ से आप यूरिन पास करती हैं वहीं से निकलता है। ये कब निकलता है? ये अलग-अलग समय में निकलता है। यानी कि कहने का मतलब अगर आज आपका निकल रहा है म्यूकस प्लग तो आज से एक सप्ताह के अंदर कभी भी आपकी डिलीवरी हो जाएगी। ऐसा मेडिकल साइंस का कहना है कि म्यूकस प्लग के बाद एक सप्ताह के अंदर डिलीवरी हो जाती है। देखिए, मैं मेरी बात बताऊं तो मुझे म्यूकस प्लग रिलीज नहीं हुआ, मुझे हुआ ही नहीं, या ये कह सकता है कि मैं देख नहीं पाई। दोनों ही चीज़ें होती है, कई बार महिलाएं देख भी नहीं पाती हैं और कई बार होता भी नहीं है। तो मेरा म्यूकस प्लग मुझे जहाँ तक लगता है नहीं हुआ, क्योंकि मेरा वाटर बैग भी लीक नहीं हुआ। तो वाटर बैग जिनका लीक होता है ना, आराम से उनका म्यूकस प्लग सबको दिखने लगता है, उनको खुद को पता चल जाता है ये चीज़ें। अब है कि मैंने कुछ महिलाओं से बातें की इस बारे में, चार पांच महिलाओं से, सबका एक ही चीज़ कहना था कि जब भी म्यूकस प्लग उनका रिलीज़ हुआ उसके दो दिन के अंदर में या एक दिन के अंदर या सेम डे के अंदर उनकी डिलीवरी हो गई। तो मेरे कहने का मतलब है कि म्यूकस प्लग अगर आपको नज़र आ रहा है तो समझ सकती है एक या दो दिन के अंदर आपकी डिलीवरी हो जाती है। तो इस हिसाब से अपनी पूरी तैयारी कर लेना है और हिम्मत को नहीं खोना है, हमेशा अपने हिम्मत को बनाए रखना है, क्योंकि आपने पूरे महीने Prime Mom चैनल की सारी वीडियो देखी। I think यहाँ आपके सारे डाउट को मैंने क्लियर कर दिया। अभी कुछ पूछना है, कुछ रह गया तो मुझे नीचे कमेंट कीजिए, नेक्स्ट टाइम मैं आपके कमेंट को ज़रूर पिक करने वाली हूँ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।